हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. मैं कसम से बता रहा हूँ 2020 जो है ना, वो इतना मनहूस है, इतना मनहूस है कि मैं आपको बता नहीं सकता। खैर कोई नहीं, हम तो थे बाइक लवर्स, तो हमें लगा कि हमारा क्या बिगड़ने वाला है, लेकिन यहाँ पर इस कोरोना वायरस ने और इस 2020 ने हम लोगों का भी हिसाब किताब गड़बड़ कर दिया। मतलब लॉकडाउन के बाद आप लोग सोच रहे थे कि यार एक मस्त सी बाइक लूँगा, लॉन्ग टूर पे जाऊँगा, घूमूंगा बढ़िया से, जो भी करूँगा, बट यहाँ पर आपका बजट बिखरने वाला है, क्योंकि अगर आप लोग सोच रहे थे कि यार MT-15 ले लूँ, तो अब आप लोगों को उस पर और प्राइस ज़्यादा देना पड़ेगा, जिससे प्राइस ज़्यादा दोगे तो फिर आपको और बड़ी सीसी की बाइक देखने को मिलेगी, जैसे कि आर एस टू हंड्रेड हो गई, चाहे एन एस टू हंड्रेड हो गई। तो आप सोचोगे कि यार मैं ये लूँ या ये वो लूँ, लेकिन उन पर भी प्राइस बढ़ गया है। तो चलो बताता हूँ मैं आप लोगों को कौन कौन सी बाइक पे कितना प्राइस बढ़ा है, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं करूँगा। तो और आप लोग भी जानते हो यार, ये सिर्फ और सिर्फ कोरोना वायरस की वजह से ही हो रहा है, क्योंकि इकोनॉमी डाउन जा रही है, मार्केट उनका फिगर था नहीं, तो भाई साहब मतलब चलो पैसे बढ़ाते हैं, मैं एग्री करता हूँ, लेकिन कुछ बाइक्स पे तो पैंतीस सौ, चार चार हज़ार रुपये तक बढ़ा दिया यार इन लोगों ने, मतलब हद है। बाकी अभी मेरे पास ज़्यादा डिटेल नहीं है, कुछ बाइक्स की है, अगर आपको चाहिए और बाइक्स की डिटेल तो आप बता देना, मैं पार्ट टू भी बना दूंगा सारी बाइक्स के प्राइस के साथ। तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को यामाहा की तरफ से एफ जेड वी थ्री जो मिलती है, F Z V three, F Z S V three, इसमें आप लोगों को पाँच सौ रुपये का, मतलब पाँच सौ रुपये अब एड ऑन होकर देने पड़ेंगे। अभी तक ये बाइक आप लोगों को एक लाख दो हज़ार सात सौ रुपये मिलती थी, बट अब इसमें आपको पाँच सौ रुपये ऐड करने पड़ेंगे जितने भी कलर वेरिएंट्स आते थे सबके लिए। सेकंड नंबर पे आती है अपनी हिमालयन, जो कि रॉयल एनफील्ड की तरफ से है। इस बाइक के अंदर 411 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन मिलता है, 24.3 bhp का पावर, 31 न्यूटन मीटर का टॉर्क। इस बाइक पे भी प्राइस बढ़ा है, जो कि दो हज़ार सात सौ चौवन रुपये आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, एक्स शोरूम में प्लस कर लीजिएगा। तो इस बाइक का जो एक्स शोरूम ओल्ड प्राइस है वो एक लाख छियासी हज़ार आठ सौ ग्यारह रुपीज़ है, मतलब अब आपको तीन हज़ार रुपये के आसपास में और ज़्यादा देना पड़ेंगे, जिससे कि भाई साहब मेरा तो बजट बहुत ज़्यादा मतलब घूम रहा है, समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ। बढ़ते हैं नेक्स्ट बाइक की तरफ। ये है MT-15। इसमें आपको आर वन फाइव वी थ्री वाला इंजन मिल जाता है। इसमें eighteen point five H P का पावर, thirteen point nine newton metre का टॉर्क मिलता है। इस बाइक का पाँच सौ रुपये अब आप लोगों को ज़्यादा देना पड़ेगा। ऑलरेडी बी एस सिक्स में यार बाइक्स इतनी ज़्यादा महंगी थी, मतलब अब और भी पैसे हम लोगों को पे करने पड़ेंगे। Next N S two hundred, Bajaj से तो कतई ये उम्मीद नहीं थी कि वो इतना ज़्यादा मतलब प्राइस बढ़ेगा। आप ऑनेस्टली यकीन नहीं करोगे, कम से कम पैंतीस सौ रुपये इन्होंने एन एस टू हंड्रेड पे बढ़ाए हैं। ना आप लोगों को dual channel A B S मिलता है, ना फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, ग्राफिक्स तक नहीं मिलते, उसके बावजूद भी पैंतीस सौ रुपये, मतलब भाई साहब किस बात के यार, मैं बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हुआ हूँ बजाज से। आर वन फाइव वी थ्री की बात करते हैं, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर बाइक है, वन फिफ्टी सी सी में काफ़ी अच्छा मार्केट बना रखा है। इस बाइक के अंदर आप लोगों को तीनों कलर्स के अलग अलग प्राइस देने पड़ेंगे। लाइक आपका थंडर ग्रे वाला जो कलर आता था उस पर आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। अब जो आपका डार्क नाइट वाला एडिशन आता था उसमें आपको छः सौ रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, और जो रेसिंग ब्लू आता था मतलब मैक्सिमम थाउजेंड रुपीज़ अब आप लोगों को ज़्यादा उस उसके जो वेरिएंट आता है, कलर आता है, उस पर आप लोगों को खर्च करने पड़ेंगे।
नेक्स्ट बाइक है जो कि सिक्स नंबर पे है, ये मेरी काफ़ी ज़्यादा फेवरेट है, ये है आर एस टू हंड्रेड। वैसे तो मैं बी एस सिक्स में काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहा था कि कुछ ज़्यादा ही ज़बरदस्त अपडेट लेकर आने वाली है, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ। इवन एक नया कलर तक नहीं दिया बजाज वालों ने। इस बाइक को तो सुन के मतलब दिमाग ख़राब हो जाएगा बहुत ज़्यादा लोगों को, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग इंटरेस्टेड थे इस बाइक को लेने के लिए। अब शायद उनका बजट ऊपर नीचे हो तो देखो क्या करते हैं। बाइक के अंदर 199.5 सीसी का single cylinder liquid cooled engine मिलता है, B S six, twenty four point five B H P का पावर, 18.7 न्यूटन मीटर का टॉर्क। ये बाइक अभी तक एक लाख चौवालीस हज़ार नौ सौ छाछठ रुपीज़ में आप लोगों को देखने को मिलती थी एक्स शोरूम। पैंतीस सौ एक रुपये बढ़ा दिए भाई, किस बात के? मतलब अभी डुअल चैनल ए बी एस जो तुमने दिया था उसमें पैसे बढ़ाए, बी एस सिक्स किया फिर उसमें पैसे बढ़ाए, फिर उसके बाद आप लोगों को अब दोबारा से पैंतीस सौ रुपये एक्स्ट्रा चाहिए, मतलब एक लाख अड़तालीस हज़ार रुपये में आप लोगों को एक्स शोरूम में पड़ेगी, जिससे मैं तो बिल्कुल ही डिसअपॉइंट हूँ। बजाज की पल्सर की थोड़ी और सीरीज़ है, मैं उसके बारे में बता देता हूँ। पल्सर 150 नियॉन, जिसमें सबसे ज़्यादा प्राइस बढ़ा है चार हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये। भाई साहब दिमाग घुमा दिया इसने मेरा। 150 स्टैंडर्ड जो कि पल्सर की है, 150 स्टैंडर्ड, उसमें 2003 रुपये का आपको इंक्रीज़ हुआ है। पल्सर की जो 150 ट्विन डिस्क आती है उसमें भी अब आप लोगों को 2003 रुपये ज़्यादा देने पड़ेंगे। मैं तो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हूँ और आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप इनमें से कौन सी बाइक लेने जा रहे थे कि लॉकडाउन खुलते ही जाके जल्दी से ले लूँगा और उस पर आपको प्राइस बढ़ा है, तो आप लोगों को क्या लगता है, ज़्यादा बढ़ा है कम बढ़ा है, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और अगर आपको और भी बाइक की डिटेल चाहिए, मतलब और भी आने वाली टाइम में बढ़ेगा यार, ये तो हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि प्राइस बढ़ेगा। और अगर आप प्लान कर रहे हो ना लेने की कोई भी बाइक, फटाफट ले लो, नहीं तो आपको और भी प्राइस पे करने पड़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।